तो वो एक्सपीरियंस कैसा रहा आपको उनको सिखाने में, क्योंकि मतलब वो सब नए थे, मतलब वो लोग प्लेयर्स नहीं थे जो भी सीख रहे थे आपसे।
देखिए, dangal के लिए बात चल रही थी कि dangal एक फिल्म बन रही है।
जी।
उस समय में भारतीय महिला कुश्ती टीम जो ओलंपिक की तैयारी कर रही थी उनको ट्रेन कर रहा था।
हाँ। अच्छा।
तो मेरे को पता चला कि dangal एक फिल्म बन रही है, ये नहीं पता था कि किसके ऊपर बन रही है, गीता बबीता ऐसा नहीं, कुछ नहीं पता था।
जी।
मैंने बोला कुश्ती के ऊपर बन रही होगी, तो मेरे से कांटेक्ट किया गया।
हाँ हाँ।
जब, जब तक वो ऑलरेडी कई लड़कियों का ऑडिशन ले चुके थे, आमिर जी और वो जो अपने जो नितेश जी हैं, फिल्म के डायरेक्टर हैं, राइटर हैं, तो उन्होंने क्या करा कि सब लड़कियों के रेसलिंग लड़कियों के ऑडिशन लिए थे, तो उनको रेसलिंग में ऐसा कुछ मिला नहीं।
हाँ हाँ। हाँ।
तो उन्होंने जब देखा कि रेसलिंग की लड़की एक्टिंग करने में उनको लगा होगा कि नहीं कर सकती, एक पूजा ढांडा को सिलेक्ट किया था, बबीता का रोल देने के लिए तैयार थे, लेकिन बबी वो पूजा ढांडा बोली कि मैं बबीता का रोल क्यों करूं, बबीता को मैंने हरा रखा है, मैं गीता का रोल कर सकती हूँ।
अच्छा अच्छा।
तो फिर वो भी सिलेक्ट नहीं हुई।
जी।
तो उन्होंने क्या करा कि एक्ट्रेस को, कई हज़ार एक्ट्रेस को शॉर्टलिस्ट करते गए और बारह पंद्रह लड़कियां सिलेक्ट करी और फिर मेरे को कांटेक्ट किया मुझसे।
जी।
हालांकि कई कोचिज से इंडिया में कर चुके थे। जब आमिर जी से मेरी बात हुई तो वो कहे कि हम कृपा जी से ही सीखेंगे, क्योंकि इंडियन फीमेल रेसलिंग टीम के कोच भी हैं, एक्सपीरियंस भी, अर्जुन अवार्डी भी हैं, और इस तरह मेरे को बोले वो, बोले कृपा जी हम आपसे ही कुश्ती सीखना चाहते हैं।
हाँ हाँ। हाँ। जी। हाँ हाँ।
अब मेरी मजबूरी होगी कि मैं ओलंपिक कैंप में था, मेरे परमिशन से जाना था, तो रेलवे से और भारतीय कुश्ती संघ से परमिशन द्वारा फिर मैं उनको डेढ़ साल तक ट्रेनिंग दिया।
अच्छा। हाँ।
वहाँ की लड़कियाँ जो हीरोइनें हैं, जो एक्टर हैं, उनको ट्रेनिंग और एक प्रोफेशनल रेसलर साक्षी मलिक, गीता, बबीता, पूजा ढांडा, अनीता, शिल्पी सेरोन, तो ये ये लड़कियां प्रोफेशनल जो चैंपियन लड़कियां हमारी, इनकी वर्कआउट करने का और उनकी वर्कआउट करने का जमीन आसमान का फर्क था, क्योंकि वे वे एक्टर थे।
हाँ। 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 हाँ।
शुरुआती दौर में उनकी फिटनेस को बढ़ाने के ऊपर मैंने काम किया कि रेसलिंग एक ऐसा गेम है जो बॉडी कॉन्टेक्ट गेम है, एक दूसरे के शरीर को मरोड़ना, तोड़ना, गिराना, पड़ना और कंटिन्यूटी, तो वो एक आम आदमी नहीं कर सकता।
हाँ। हाँ। सही बात है।
एक अच्छे ट्रेनिंग शस्त्र से गुजरने के बाद ही आप रेसलिंग की एक्टिविटी कर सकते हैं। जैसे हम बोलते हैं ना कि क्रिकेट खेलें तो बोले आओ आओ क्रिकेट खेलें, चलो बैडमिंटन खेलें तो सब बोलेंगे आओ आओ, वो बोले चल कुश्ती खेलें तो अरे बाप रे। तो dangal फिल्म के बाद में वो अरे बाप रे लोगों के मन से निकल गया है।
हाँ।
हर कोई अब कुश्ती करना भी चाहता है, क्योंकि जब Aamir Khan ने जी ने कर लिया, फातिमा, सानिया, ये लड़कियां जो हीरोइन है ये कुश्ती कर रही है, तो हर व्यक्ति अब कुश्ती करना चाहता है।
सही बात।
जब हमने उनकी ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू कराया तो इंटेंसिटी हमने कम रखी। ट्रेनिंग प्रोग्राम वही था जो हमारी ओलंपिक में लड़कियों का चल रहा था, लेकिन उनकी तीव्रता हमने कम रखी, ड्यूरिंग टाइम हमने कम रखा।
हम्म। क्या बात।
नई लड़कियां थी, नए एक्टर थे, इनको चोट ना लगे, इस इस बात का विशेष ध्यान रखा। क्रैश मैट लगाए गए, मोमेंट बहुत अच्छे हों, सही एंगल से उठा के पटका जाए।
अच्छा।
विपक्षी पहलवान जो उनके साथ ट्रेनिंग कर रहे हैं उनका हमने सिलेक्शन किया जो टेक्निकल हो, और वो अगर एक्सप्लोज कर रहे हैं तो वो सही तरीके से एक्सप्लोज होके गिर भी जाएं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
तो ये कॉम्बिनेशन के लिए हमने बहुत काम किया।
हाँ।
तो उसके लिए पहलवान बनना पड़ा, उन्होंने उन्होंने पहलवानी जीवन जिया है। और जब जाके वो एक dangal जो फिल्म आप देख रहे हो, चाइना में भी फेमस हो गई है, इंडिया में फेमस हो गई, तकरीबन पूरे वर्ल्ड में।
बहुत फेमस मूवी है।
अभी मैं स्पेन गया था तो स्पेन में मेरे को बोला वो dangal coach जो रेसलर थे वो पहचाने, वो मेरा फोटो खिंचवा रहे।
अच्छा।
तो यानी कि मैं अर्जुन अवार्डी हूँ, मैं बेहतर कोच हूँ, लेकिन dangal के बाद में लोग मुझे और अच्छा कोच मानने लग गए।
और अच्छा कोच होने लगे।
तो ये एक बदलाव है इंडस्ट्रीज का जो है ना, थोड़ा सा लोगों में क्रेज रहता है।
जी। सीरीज रहता है और प्लस वो मूवीज देखने के बाद मतलब बहुत सारे लोग इंस्पायर हुए हैं और उस अपना करियर बनाना चाहते हैं रेसलिंग फील्ड में।
जी हाँ, उसके बाद इतना बदलाव आया है कि महिला कुश्ती को लेके dangal फिल्म के बाद महिला कुश्ती को लेके देश में क्रांति आ गई है।
सही बात।
हर मम्मी चाहती है कि मेरी बेटी गीता बबीता बने।
हाँ।
ऐसा कोई दिन मुश्किल से जाता होगा कि मेरे पास जो फ़ोन नहीं आता होगा।
हाँ।
मेरे पास दुनिया भर के फ़ोन आते हैं कि सर हम अपनी बच्ची को आपके सौंपना चाहते हैं, लेकिन मैं रेलवे रेसलिंग टीम का कोच हूँ, तो हम रेलवे टीम के लिए काम करते हैं, तो हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम उन बेटियों को भी कुश्ती सिखा सकें।
जी। हाँ।